नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर हिंदी की पाठ्यपुस्तकों में जयशंकर प्रसाद पढ़े और पढ़ाए जाते हैं। आज इस कार्यक्रम में पाठ्यपुस्तक में संकलित जयशंकर प्रसाद की देवसेना का गीत हम चर्चा करेंगे। ये गीत प्रसाद के प्रमुख नाटक स्कंदगुप्त और चंद्रगुप्त से लिए गए हैं। आइए सबसे पहले प्रसाद के बारे में हम कुछ जानकारी हासिल कर लें। प्रसाद मूलतः कवि थे, लेकिन उन्होंने नाटक, उपन्यास, कहानी, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में उच्च कोट की रचनाओं का सृजन किया। प्रसाद साहित्य में राष्ट्रीय जागरण का स्वर प्रमुख है। प्रसाद छायावादी कवि थे। छायावाद की प्रमुख विशेषता स्वप्न और कल्पना है। नाटकों से ली गई उनकी ये कविताएँ कल्पना और स्वप्न को राष्ट्रीय संघर्ष के यथार्थ में रूपांतरित करती हैं। उनकी कविता में वेदना का स्वर राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक स्वर बन जाता है। प्रसाद गहरे अर्थ में सांस्कृतिक कवि हैं। अब सुनते हैं कविता देवसेना के गीत का सस्वर पाठ। आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रम बस जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। छल छल थे संध्या के श्रमकण, आँसू से गिरते थे प्रतिक्षण, मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उनुदी श्रुति में किसने यह बिहाग की तान उठाई। लगी सतृष्ण दीठ थी सबकी, रही बचाई फिरती कब की, मेरी आशा आह बावली तूने खोदी सकल कमाई। चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने निज दुर्बल पदबल पर उससे हारी होड़ लगाई। लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हाहा खाती, विश्व न संभलेगी यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई। इस सस्वर के पाठ के बाद इसी कविता से जुड़ी कुछ जिज्ञासाओं के समाधान के लिए हमने बुलाया है आज के विशेषज्ञ प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी जी को। प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी दिल्ली विश्वविद्यालय से 35 सालों के अध्ययन अध्यापन से जुड़े रहे हैं, इसलिए अब हम प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी जी से इस कविता की व्याख्या और विश्लेषण पर बातचीत करेंगे। प्रोफेसर नित्यानंद तिवारी जी।
मित्रों, अभी प्रोफेसर लालचंद जी ने प्रसाद जी के व्यक्तित्व और उनकी प्रधान विशेषताओं की चर्चा की है। उसमें दो बातों पर मैं पहले विशेष ध्यान दूँगा। पहली बात जो जिज्ञासा की उन्होंने उठाई है तो जिज्ञासा, प्रश्नानुकूलता और समस्यात्मकता, ये नए तरह से साहित्य में किस तरह से प्रकट होते हैं और एक आलोचक और पाठक को उसे कैसे आधुनिक ढंग से पकड़ना होता है, यह बहुत कठिन विषय है। लेकिन उस कठिन विषय से लड़े बगैर हम कविता का अर्थ नहीं समझ सकते। जो पहले शास्त्रीय अर्थ में, पद्धति में कविता का अर्थ समझा जा सकता था, समझा जाता था, अब वैसा संभव नहीं है। इसलिए जिज्ञासा और समस्यात्मकता अनिवार्य है कविता को समझने के लिए। दूसरी बात इन्होंने उठाई थी स्वप्न और कल्पना का। छायावाद में स्वप्न और कल्पना के कारण उसकी उसकी बुराई की गई और यह कहा गया कि छायावादी काव्य पलायन का काव्य है। लेकिन असल में छायावादी काव्य एक नई संरचना में लिखा जा रहा था, जिसे समझना उस समय लोगों के लिए संभव नहीं था। और वह जिस संरचना में लिखा जा रहा था, वह स्वप्न और कल्पना के द्वारा बनाया गया था और वह था बिंब। अब इस कविता के विषय में हम बात करें देवसेना का गीत। सबसे पहले मैं जो देवसेना के जीवन में विडंबनात्मक विप्लव पैदा हुआ है, दुख, प्रलय जैसा दुख पैदा हुआ है, उसके, उसकी पृष्ठभूमि की चर्चा करूँ। वह देवसेना जो संगीत प्रिय थी, उसका आदर्श था एकांत टीले पर सबसे अलग शरद के सुंदर प्रभात में फूला हुआ फलों से पैदा हुआ पारिजात वृक्ष। ये तो उसका आदर्श था। यह कितना कल्पनामय, कितना सुंदर, कितना उदात्त है, लेकिन परिस्थितियों ने उस उदात्त को टुकड़े टुकड़े कर दिया। देवसेना विजया से अपमानित हुई, देवसेना अपने प्रेमी से एक तरह से प्रताड़ित हुई, प्रेमी से उसको उपेक्षा मिली, राज्य से निष्कासन मिला। आप सोचिए कि कितनी कितनी भीतरी तौर पर कितनी वास्तविक, काव्यात्मक और संगीतात्मक उसका व्यक्तित्व था और उसे ये सब कुछ सहना पड़ा। और ऐसी स्थिति में यह यातना कितनी कितनी गहन और गंभीर होगी। प्रसाद को यह यातना बड़ी प्रिय है और उन्होंने इस गीत के संदर्भ में ही एक तरह से कह सकते हैं लिखा था, जब देवसेना को स्कंद नहीं समझ पाए और आखिरी क्षणों में जब उन्होंने प्रस्तावित किया कि हम लोग दोनों अब अपना जीवन साथ साथ व्यतीत कर सकते हैं, तब देवसेना ने कहा, नहीं, मैंने जो किया है आपके लिए उसके प्रतिदान के रूप में मैं यह भीख नहीं मांग सकती। वह क्षमा मांगती है। यह एक तरह से देवसेना के विदाई का ही क्षण है। अपने प्रिय से विदा का क्षण वह स्वीकार नहीं कर पाती। इस कविता में जो कहा गया है, आह वेदना मिली विदाई, वह बड़े उच्छ्वसित स्वर में कहती है कि हमें वेदना के रूप में विदाई जो है उसके उपहार के रूप में वेदना मिली है। अब उसकी जैसे बेटी विदा होती है उसको उपहार दिया जाता है, तो यह बेटी भी विदा होती है, लेकिन किस तरह से विदा होती है? यह बेटी अपने प्रेमी को अस्वीकार करके विदा होती है और इस तरह से उसे उपहार के रूप में वेदना मिलती है। यह भी बहुत एक नए प्रकार की वेदना का चित्रण प्रसाद जी ने किया है। फिर उन्होंने कहा, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। अब इसका जो शब्दों का अर्थ देखकर कोश में वाक्य का की संगति लगाकर जो अर्थ किया जा सकता है उससे अर्थ नहीं लगेगा। पूरी छायावादी कविता का जो स्ट्रक्चर है, उसकी जो बनावट है, वह बिंब की है। बिंब का जो प्रधान धर्म है वह एक अपना आकाश, अपना दिक तैयार करता है, वह अपना एक समय तैयार करता है। तो जो दिक और काल बिंब तैयार करता है, वह छायावाद के पहले संभव नहीं था। अपवाद रूप में कहीं हो तो हो, सचेत रूप में छायावाद के पहले ये संभव नहीं था। तो छायावाद छायावाद में जो बिंब है, इस कविता में जो बिंब है, उससे पता चलता है कि यह देवसेना जो इतनी कोमल है, इतनी मार्दव है, इतनी मानवीय है, वह अब पर्णदत्त के साथ भीख मांग रही है। और यह एक बिंब बनाता है। बिंब का अपना एक आपको कल्पना करनी पड़ेगी कि ये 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 सुंदरी कौन है, इसका, इसकी परिस्थितियाँ क्या हैं, ये क्यों भीख मांग रही है। और इससे जो बिंब बन, बिंब बनेगा उसका अपना एक दिक्काल होगा और उस दिक्काल में ये पता चलेगा कि मधुकरियों की भीख लुटाई, यानी मधुकरियों का अर्थ यहाँ लंपट करना पड़ेगा कि वह लंपटों को उसे अपने जीवन के बहुमूल्य बहुमूल्य गुणों को गंवाना पड़ता है। यह अगर अगर बिंब न हो तो केवल इसी कविता का नहीं बल्कि दूसरी कविता का भी या छायावाद की ज़्यादातर कविताओं का अर्थ नहीं किया जा सकता। तो इस पूरी कविता में हम देखते हैं कि वेदना अनुस्यूत है आरंभ से लेकर अंत तक, और हर जगह कल्पना है, हर जगह कल्पना है। संध्या में श्रमकण हैं, श्वेत बिंदु हैं, छलछलाते हैं, आँसू की तरह गिरते हैं और उसकी हर यात्रा पर नीरवता, एकांत, निःशब्दता अंगड़ाई लेती है। हर जगह आपको कल्पना करनी पड़ती है। नीरवता कैसे किसी की ज़िंदगी में अंगड़ाई लेती है, कैसे श्रम बिंदु आँसू के बिंदु में बदल जाते हैं, कैसे स्वप्न श्रमित होता है, स्वप्न श्रम करते करते थकता है, कैसे मधुमाया होती है, कैसे गहन विपिन, गहन जंगल होता है, उसमें तरु की छाया होती है, ये सब कल्पना करना पड़ेगा। और किसी पथिक ने उन्हीं कानों में विहाग का गान गाया है। मैं एक बात और कह देना चाहता हूँ कि बिंब अनुभव को सुंदर नहीं बनाता अलंकार की तरह, बिंब अनुभव को ही बनाता है।
तो छायावादी कविता का अनुभव ही बिंबात्मक है और ये नया स्ट्रक्चर है। इसी स्ट्रक्चर में ये पूरी कविता लिखी गई है और वह देखती है कि प्रलय चल रहा है मेरे रथ पर। अब यहाँ जो देवसेना है उसके अस्तित्व का क्या मतलब है? जब चारों ओर लंपट उसे घेरे हुए हैं, तब उसके अस्तित्व का क्या मतलब है? और इसलिए वो कहती है कि मेरे जीवन रथ पर प्रलय चल रहा है और प्रलय जीवन का अंत है। तो वह अनुभूति करती है अपने जीवन के भीतर ही प्रलय की। मैंने और उसने होड़ लगाई उससे, होड़ लगाई दुर्बल पद से। दुर्बल पद उसका था नहीं, हो इसलिए गया कि वह अपमानित, लांछित, उपेक्षित, राष्ट्र, राज्य के स्तर पर वंचित, इन सारे कारणों से वह कमज़ोर हो गई। उसका निज पद बल कमज़ोर हो गया। अन्यथा देवसेना कमज़ोर नहीं थी, निर्बल नहीं थी। और वह विश्व से यह प्रार्थना करती है। विश्व का मतलब जो भी जो भी परम तत्व हो उसे प्रार्थना करती है कि अब यह जीवन लौटा लो, अब यह करुणा हाहा खा रही, हाहाकार कर रही है मेरे जीवन में, और इससे, इसने तो मेरे मन की लज्जा ही समाप्त कर दी है। इस तरह हम ये देखते हैं कि ये पूरी कविता बिंब के धरातल पर रची हुई और दुखों और संघर्षों में एक व्यक्ति की सार्थकता खो जाने की अद्भुत विडंबनात्मक अनुभूति है।